अगर आपकी ब्लॉक की स्पीड ठीक नहीं है तो इसका मतलब यह है कि आप बहुत सारे विजिटर्स लूज कर रहे हो क्योंकि गुगल का जो रिशन अपडेट है उसके हिसाब से अगर आपका वेबसाइट एनफ स्पीड नहीं आपके वेबसाइट में तो आपका साइट रैंक नहीं करेगा अगर रैंक नहीं करेगा तो ट्राफिक कहां आएगा हलो दोस्तों मैं हो चानलन आप देखरें हिनी नंगारी तो चलिए स्वर्च शुरू करते हैं अगर आपने अभी ते हम चलनको सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको डिटरा बटन देखिया अगर आप यह सिंपल थ्री स्टेप को फ़ल करोगे तो आपका वेबसेट बढ़्यास फिर रहेगा मैं यह बनाओ आगा कि अगर आपके पास पैसा है तो आप कौन सा उप्सन चूझ कर सकते हो अगर आपके पास पैसा नहींै बतलो कम है बिना पैसर कुछ होने वाल नहीं आगर कम पैसा है तो आप क्या वंठ साहन कर सकते हो तो चलिए भड़े को आरग बाते हैं जो पहला चीज है वो है hosting, hosting सबसे ज्यादा जोगी है, बाकिया कुछ भी कर लो, अगर आपका hosting का speed अच्छा नहीं है, अगर आपका hosting का server का location सही जगा नहीं है, तो आपका कुछ नहीं होने मला, आप कुछ भी कर लो, आपको उतना speed नहीं मिलेगा, तो अगर आपको एक आच् hosting चाहिए, तो hosting में आपको दो तरह का option मिलेगा, एक है NGINX server और दूसरा है light speed, अगर आपको एक प्लाउड होस्टिंग प्रवेड करता है, लेकिन आपको उसमें, जो NGINX है या फिर light speed आपको खुद इंस्टल करना होगा, अगर आपको नहीं पता, यह सब सीज कैसे करना है, तो थोड़ा महगा option तरह जाता है, ओ है Cloudways की तरफ, Cloudways एक platform प्रवेड करता है, जहां से आप Digital Ocean या फिर दूसरे cloud hosting का, आप इंस्टल कर सकते हो NGINX server, जो कि बहुत भाश होता है, अगर आपको प्रवेड नहीं है, तो आप A2 hosting यूज कर सकते हो, या फिर हम ब प्रवेड करता है, इंडिया का लोकेशन, इंडिया का लोकेशन अगर आप चूज करते हो, उनका A2 hosting तरह लाइट स्पीड नहीं होता, या फिर NGINX server नहीं होता, उनका सिंपल आपाची server होता है, लेकिन जैसे कि वो प्रवेड करते हैं इंडिया का सर्वार, तो अगर मैं order करना है, अगर मैं online order करता हूं तो 5 दिन शादन लगता है, तो एसे ही, जितना distance होगा आपका जो user browse करेंगा, जितना distance होगा, अगर आपा server USM होगा, दूसरा की जगा होगा, तो user को time लेगा, और server तक मतलब signal पहुंच के return होने में, जो आपका page का जो downloading चीज है, तो इस सब आप चूज कर सकते हो, hosting पार दूसरा से आता है, जो है theme, और यकीन मानिये, जितने भी सारे beginners है, वो यही गलती करते है, मुझे भाई मेरा जो blog है, वो चमचमाता दिखान चाइए, इसमें ये बटल होगा, ये होगा, रेड होगा, ब्लू होगा, ग्रिन होगा, मतलब प fancy option के उपर ना जाहिए, आप बहुत सकते हो, मेरे sideway भी निजबर थी, में जो कि एक lightweight theme बिल्कुल भी नहीं है, फिर भी हम पहले से इस्तिमाल करते थे, वोलकि आज ते यूज कर रहे हैं, लेकिन आपको हमेशा lightweight जो option है, वो चूज करना चाहिए, जैसे कि Janet Press या फिर Astra, फिर हमेरे discussion आपने store से बहुत ही कम price में आप इसको खेड़ सकते हो, मेरा recommend है कि आप Janet Press यूज करो, आपको 12 speed मिलेगा, लेकिन ये कोशिस मत करना कि उसको मैं जाल सज़ाद कॉस्टमाइच करूं, footer में ये डालो, header में ये डालो, ये मत करना, आप साभी ने MPNRC का वेक्सर रखाऊगा, ओ जैसे Janet Press का default theme है, ओ लोग ऐसे ही रख दिये, क्योंकि आप जितना ज़्यादा customization, design के उपर ध्यान दोगे, उसका जो loading speed है, इतना ज़्यादा घटेगा, आरे ये user पढ़ने आता है, इतना आपका जो ये तांजाम देखें नहीं आते, तो ये जो beginner से आप ये plugins हैं, तो मैं ये feature edit कर दूँगा, ओ feature edit कर दूँगा, ये plugin edit कर दूँगा, तो इसमें होता गया है, कि जितना ज़्यादा plugin इंस्टाल करोगे, जो के आपका जुरत नहीं है, तो site का loading speed है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो इसलिए, आप अपने content के ओपर ध्यान ज़्यादा plugin यूज़ करके उसको ज़्यादा customize ना करो, अगर आपको एक plugin इंस्टाल करना है, वो है एक catching plugin, केज क्या होता है, वो memory है, user frequently, जो page browse करता है, वो इसको catch भर्सन में separate रख देता है, मतलब simple HTML format में उसको separate रख देता है, तो user जब आता है, तो catch भर्सन देखता है, और जो वो बहुत fast होता है, तो इसलिए एक catching plugin इंस्टाल करो, अगर आपके पास budget है, तो आप WP Rocket को पर जाओ, अगर आपके पास budget नहीं है, पैसा नहीं है, तो WP Total case ये plugin इंस्टाल करो, और इसका tutorial आपको YouTube पे कहवे मिल जाए, YouTube पे Google सर्च करवाब, आपको मिल जाएगा, तो पहला है, अच्छा hosting, फास्ट लो होस्टिंग, जो कि सबसे ज़र जोर भी है, अगर आपका hosting आपका होस्टिंग आप फिरी बहुत कोसिस करता speed बढ़ेगा, बिल्कुल नहीं बढ़ेगा, दूसरा है लाइटर थीन, जो कि हमारा जेनेट प्रस या फिर आसतरा, और तीस अगर आपको सुझावत निचे कमेंट करें, अगर आप चाहते हो कि मैं केचिंग प्लग इन के उपर डिटेल ने भीड़े बनाओ, तो निचे जोर कमेंट करना, मैं डॉल पी रॉकेट, मैं प्रस डॉल पी रॉकेट है, या फिर मैं दूसरे कहीं ब्लोग पर दूसरा कोई करेंगा है